सवे भवन्तु सुखिन। श्री कृष्ण उपदेश। भाग एक। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। श्री कृष्ण। है अर्जुन, मनुष्य को मैं अहंकार के घमंड की मदिरा पिलाकर मदहोश करने वाला पाखंडी केवल मन है। पार्थ प्राणी के शरीर का एक अदृश्य अंग है मन, जो किसी को दिखाई नहीं देता, परंतु वही सबसे शक्तिशाली हिस्सा है शरीर का। श्री कृष्ण, मन के हाथों में मोह माया का जाल है, जिसे वो मनुष्य की कामनाओं पर डालता रहता है और मन को अपने वश में करता रहता है। यह मन शरीर से भी मोह करता है, अपनी खुशियों से भी मोह करता है और अपने दुखों से भी मोह करता है। मन ही खुशियों में खुशियों से भरे गीत गाता है, तो मन ही दुख में दुख भरे गीत गुनगुनाता है। अपने दुख में दूसरों को शामिल करके इस मन को खुशी होती है। किसी भी प्राणी को उसका मन जीवन के अंत तक अपने जाल से निकलने नहीं देता है। रस्सी में बांधकर उसे तरह तरह के नाच नचवाता रहता है। वो जीव को इतनी फुर्सत भी नहीं देता कि जीव अपने अंतर में झांक कर जीव अपनी आत्मा को पहचान सके और आत्मा के अंदर जिस परमात्मा का प्रकाश है उस परमात्मा का साक्षात्कार कर सके। श्री कृष्ण, है पार्थ, प्राणी के लिए आवश्यक है कि प्राणी अपने मन को काबू में करके अपने अंतर में झांक कर आत्मा को देखे, तब उस आत्मा के अंदर उसे परमात्मा का प्रकाश स्पष्ट दिखाई देगा। उसी को परमात्मा का साक्षात्कार कहते हैं। लगातार तो।